गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज जब पत्वाटे समने टॉपिक लेके हैं यहां स्पीड टाइम डिस्टेंस बड़ा इंपोर्टेंट टॉपिंग है अपना हे पंजाब पुलिस दे पेपर दे लई जा जिनने भी गवर्मेंट एक्जाम ने तो स्टार्ट कर दें जी सब तो पहली गाल सबनू पता हो गवी स्पीड इस इकल टू डिस्टेंस ओवर टाइम होंदा जिननू पंजाबीच केंजने चाल ब्राबर दूरी वटा समा ता अगर ता किलो मीटर प्रती कंटे नूं मीटर पार सेकेंड च कनवर्ट करना होवे ता पांज वटा ठारा ना कर माँ और इए याद रखना अगर मीटर प्र olacakम हो किलो मीटर पर आर्ज केंवर्ट करना ता ठारा माँ यहाद सेकेंड 12 वा नागनिस क्र तुर्पल जागनेसि है तो स्टार्ट कर दीए पहला कोश्चन कैंदैक टेनका ट्रेन यहाद है ट्रेनतरी स्पीड है ? यहाद है 54 km पर आ रहा है किना दस्सो के डिस्टेंस गवडे इन का से 10 Old ूंहोगत टैन् tätä इस चनुए जरा मूक से ठीगवरे ह faithful कि शितन Śाव जत्tar recite डिस्टेंस जी करना होए कि मैं आइऺद आई फारमुले तो पांसो चाड़ी किलोमेटर तो अड़ा डिस्टेंस आ गया जिन्हों अपाद दूरी कहने है फिर जी अगला कोश्चन किया है यह फिर बदिया है किना कोई बंदा है ए जब कोई भी मैन आ मैन गोज फ्रॉम ए टू बी एक बंदा गयना ए तो बीयुए अगड़ा कोई टेकर जानदा एट साथ सेवनटिफाइब किलोमेटर पर आ फेया तरदी श्पीड ना एंड रिटर्न अ थे बापस आँदा एटा स्पीड आफ 50 किलोमेटर पारा कैना एक बंदा ये तो B तक जानदा पीछ अतर दी स्पीड ना ते बापस आँदा पीछ याँदी स्पीड ना तक हैंदा दस्सो एवरेज स्पीड एवरेज स्पीड करनी जदो आज बे एद्धाना कोश्यन आंदा दो आन्नू तो दा सिंपल जा कन्सेप्ट हुंदा 2xy over x plus y 2 into पहली value x दुजी स्पीड y over दोना सम 100 पच्ची कट दांगे पच्ची देटे बलते 60 km पर आर एवरेज स्पीड आ ठीक है जी नेक्स्ट कोश्यन देख देया है नेक्स्ट जी अगर ता एक ट्रेन मानलों एद्धरों आ रही है ते के द्धरों आ रही है यह दी स्पीड x है ते दुजी स्पीड है कि y मतलब ऑपोजेट ड्रेक्शन है ता जी स्पीड कठी निकल दिया है ता प्लास हो जन दिया है बट जे सेम ड्रेक्शन होवे यह दी स्पीड x दुजी दी y तो कठी स्पीड के निकल दिया है एक्स माइनस y यह इंपॉर्टेंट आ कंसेप्ट यह याद रखना है यह दिन आल कोश्चन बहुत होंगे जिस तरह की कोश्चन है कोश्चन नमबर थार्ड बी दो ट्रेन ने मानलों एक ट्रेन आ डिस्टे परिश्चन सब्सक्डार दो ट्रेमेट लिकल हुआ इक स्टेशन एक ट्रेन में एक ट्रेन चली ते यह तो कि ट्रेन चली तो ट्रेन चली यह जडी ट्रेण चली है, यह स्पीड हैगी 32 km पर आर, ते के दने चली है, वो दी स्पीड है गी ह्या 46 km पर आर, काई आगर दोना दे विचकाट डेस्टेंस आजडा स्टेशन दा जडा स्टेशन दा डेस्टेंस है, ओ 96 च्छती किलो मिट्र है ताद दस्व ट्रेन ना एक दुजे नूं क्रॉस कर जाण गया टाइम तो क्रॉस इच अधर जीडियां ट्रेन्ज ने एक दुजे नूं क्रॉस कर जाण गया इनूं करनदा सब तो पहला तरीक आया आपकानू डिस्टांस पता दोना दा दूजी गाल ऑपोजेट ड्रेक्शन आपका होन पाड़के यहां स्पीड की हो जिन दिया प्लस प्लस करता बत्ती देवेचे 46 माइनस प्लस की ता 78 किलोमेटर पार आरा गया तो टाइम कड़ना टाइम इस इकल टू डिस्टांस ओबर स्पीड डिस्टांस हैगा जी 906 स्पीड 70 कटके बारा कंटे देवेच अब ट्रेंज नेक दूए नूं क्रॉस कर जानी है होन कोशन किया अगला थोड़ा कोशन चेंज कर दें है कोशन किया हो होन कोशन है जी मान लो आ दिल्ली है आ पटना ठीक है एक ट्रेन चली हो रहा हूं फास्ट ट्रेन को ट्रेन फास्ट है थो चली एद्धर नूं दिल्ली तो पटना बाल नूं चली कर दों चौदा ती थे मतरब टाई वजे ते उधी स्पीड है गी या स्पीड है गी योधी सट क्लीर होया होगा फिर किया जी एक हो ट्रेन एथो ही चली ट्रेन सेकेंड पटना बाल नूं ते उधी स्पीड है गी असी किलोमेटर कैना दस्थो जड़ी या सेकेंड ट्रेन है एहे दुझी जड़ी पहला ट्रेन चली या उधे नाल कदों मीट हो जूगी हुन मीट कदों खरोगी एक दुझेन मीट कदों करन गी आओ ता सिंपल ज़ा कंसेक्ट है देखो उन जड़ी ट्रेन पहला चली ते जड़ी बाद विच चली दुन नदे टाइम दा फर्क देखो किने दो टाइम दा फर्क हैगा दो कंटे दा एदा मतलब जड़ी पहली ट्रेन है एक कंटे चे साथ किलो मेटर जान दी है दो कंटे पहला चली यह हो ता दो कंटे दे विच वो किनना डिस्टंस कबर कर दूगी एक सो भी किलो मेटर दुझी गाल स्पीड सेम ड्रेक्षिन हा ता आई सेटर्शे एक सो भी किलो मेटर आरेक्षे के सराथ कंटे चली ट्रेएं ऑनविच्च की ना आ दॉपशनेदर कुछ लोके इसस्टंस कवर करना क्योंकि आगर काए से से स्पीड दोना फ़ी एक बटाशक कट्थी गड़ी के सके काना अपन सिरफ 102 किलो मिटर दा डीस्टेंस कवर कारणा साथ ताइम गिना आजुगा डिस्टेंस ऊबर स्पीड डीस्टेंस आए 102 वता, स्पीड भी ताई 6 कंटे लगन गे उन्हुंगी होगेँ ताई 6 कंटे आप बिच्छ पामा गेँ डी ताई होगेँ यह बन जोगा शोड़ा दे छे बाई बाई वज़ के तीमेंट आँसर ठीक है जी नेक्स देख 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 जी एक ना कोश्चन एजी कॉंस्टेबल है एक कोश्चन आ सकता पेपर देख कॉंस्टेबल पेपर होने ने देखो आएक थीफ जा रहे है पहला है जीड़ा थीफ है चोर है ते कॉंस्टेबल आ कॉंस्टेबल है दोना देख जीड़ा डिस्टेश है वो कहा है यां 100 मीटर चोर जीड़ा कॉंस्टेबल तों 100 मीटर अगए है जीड़ा थीफ है उदी स्पीड हैगी 72 किलोमेटर प्रती कंटा ते कॉंस्टेबल हैगी 90 किलोमेटर प्रती कंटा कोश्चन है जी सब तो पहला देख सोभी किन्ने समेदे विच जो कॉंस्टेबल थीफ नू फड़ लूगा टाइम टू कैच दा थीफ किन्ना टाइम लगूगा चोर नू फड़न दे लई ता सब तो पहली गाल सेम ड्रेक्शन च जा रहे ने ता स्पीड माइनस हो जोगी अठारा किलोमीटर प्रती कंटा पर ए जड़ा डिस्टेंस है मेंटर를 दिता है किलोमीटर पर कार यह नू मेंटर पर सेकंड च कन वट करांगे पांज अठारा ना कोण तक है 5 म Efendi पर सेकेंड आ गया टाइम के ना आ गया डिस्टेंस ओवर स्पीड ता हंडर ओवर फाइव इस इकल टू टू ट्वंटी सेकेंड लगण गे उनूं कॉंस्टेवल नूं चोर नूं फड़न दे लए एक कोशन अपने पेपर देवेच आया हुए जड़ा हुने पेपर हुए न सो मीटर देन दिस्टेंस हैगा तो नूं करन दे लिए अपन कॉंस्टेवल दे अकॉर्डिंग चाल देया है कॉंस्टेवल दी स्पीड है की 90 किलोमीटर आर नूं अपक अनुवर्ट करता पच्ची आगी टाइम अपनू पता लाग रहे है वी किन ना लाग रहे है ता डिस suche चीआ तब फड़े जान तो पहला उने किना डिस्टेंस कवर कि ता 400 मेटर यह कोस्चन आ सकता आख पुछण तो पहला चोर ने किना डिस्टेंस होग एक कोशिने कैसा सारी bonus कोशिन कि कर दो यह और यह कोश्चन हैं कि कोश्चन जी को कि कि अकज़ अगर तह excluding stoppage मतलब रुकन दा समा जिता train दे रुकन दा समा कर दिये ता ता दी स्टॉपेज पता ही अभी जदों अपा स्टॉपेज आड़ा टाइम बिच गिनांगे ता स्पीड काट जूगी रुकन दा समा जे कडता ता ओ स्पीड आजे जमा करता ता पंताली किलो मिटर पारा ता कोश्चन है वी दसो जड़ी ट्रेन एक कांटे दे बिच्च ट्रेन एक कांटे बिच्च किन्ने मेंट रुक दी है ता एनू करन दा तरीका सिंपल है टाइम इस इकल टू जड़ा टाइम आपा कड़ना है जड़ी दोनों स्पीड आउनों दा डिफरेंस कार दो ओवर स्पीड विदाउट स्टॉपेज इन्टू सो इन्टू सिक्स्टी हुन दोनों स्पीड दा डिफरेंस कर रहे है पंजा चो पंता अली कट आया पांज रहे गया बटा बिना स्टॉप अली स्पीड एक्स्क्लूडिंग अली केड़ी है पंजा ते गुणा साथ बस इनू कट दांगे आई दना गट्टा गया अंसर की आया भी जड़ी ट्रेन है एक कांटे देवेचे किन्ने मेंट रोक दिया है पांज मेंट रोक दिया है नेक्स्ट कोश्चन है अपना यह भी बड़ा बदी आए यह भी पेपर देवेचे आजन्दा है कहता अगर एक ट्रेन है ट्रेवल कर दिया है थ्री बाइ फूर ओफ इट्स यूसल स्पीड यूसल स्पीड उन्दी है नॉर्मल स्पीड कहना एक ट्रेन अपनी जड़ी नॉर्मल स्पीड है ओधा जे तिन वटा चले तां अपनी मंजिल ते ती मिनिट लेट पहुंच दिया है तो असली टाइम की है असली टाइम की है बड़ा सौखा कोशन है ते इंपॉर्टन भी है शॉर्ट काट एदा किया है वो देख दिया है सब तो पहली गाल कहना एक ट्रेन है अगर मालो दी नॉर्मल स्पीड साव है अगर सौ दा तिन वटा चार स्पीड ना चले ता पतह यह अभी स्पीड काट करती ता जिते भी पहुंचन हो थे टाइम बद लगूँका पहुंचन ली तती मिट लेट पहुंच दिया गया ता दसो गया असली टाइम की है ता एदे लेट ट्रिक की है तो उसी जिनना तो दित्ती हुई है 3 x 4 दित्ती हुई है ते किन्ने मिन्ट लेट जारी हो लिखलो इना दुना दा फर्क देखना हमेशा 4 दे विचों 3 माइनस कीता 1 नाल टाइम पाधना ते उपपर अले दुना दी मल्टिप्लाई 3 गुण ते इनन 90 ता 90 मिनट असली टाइम सी उदा पहुंचन कोश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है को किया जी कोश्चन है कि एक परसन अगर अगर 20 किलोमेटर पार आर दी स्पीड ना जन्दा हुई ही रीच है इस ओफिस अगर बी किलोमेटर दी स्पीड ना जन्दा अपने ओफिस हो हुँ गे ग्यारा मिनट लेट जन्दा बट इफ गोज एट स्पीड अव थर्टी अगर हो तीरी स्पीड ना जावे देन रीच देन रीच देन रीच देन रीच देन रीच देन रीच हिज ऑफिस नाइन मिनट अर्ली फाइंड ओरिजिनल टाइम केंदा एक बंदा जे ता बीदी स्पीड ना जान्दा ता अपने ओफिस हो ग्यारा मिनट लेट पहुंच दा बट जे हो स्पीड बदा आदवे ता नौ मिनट जल्दी चले जान्दा ता असली टाइम दस हो एदा एक कंसेप्ट याद रखना एदा देन आल दा कोई भी कोशन है की अर्ली लेट दा कोशन है के अर्ली टे अर्ली धा कोशन हो शहे लेट टे लेट смотр को अगर ता अर्ली लेट स्पीड रrom दा क तहां पहुंच दा 11 मिन्ट लेट अगर तीजी नार जांदा अगर तीजी नार जांदा तहां पहुंच दा 9 मिन्ट अरली अगर ये लेटा ये अरली है करन दा त्रीका किया है तुस्ही ये इद्यूपलाई करने है हमेशां 5 न होन मैं लेखके हटेयां वी जे अरली अरली ये लेटा येकर शब्स करता है तख 490 कर संधा जे अरली येट में मैंने अकन मइस करता है ता इद्रों हमेशा माइनस एक करना इद्र हमेशा माइनस करना हमेशा माइनस करना इतर ती चो भी कट आया 10T वराबर 490 इन्हों इतना कटता टाइम के ना आ गया 49 मिनिट ए दिन आल दे कोश्चन तुसी एस तरीक के नार सारे कर सकते हूं उमीद करता है वीडियो समझ आई ह होगी क्लास नेक्स लेके जल्दिया मागें अगर वीडियो वदिया लगी हुए ता प्लीज वीडियो नो लाइक करें शेर करें ते चैनल नो सिस्क्राइब करें थैंक यू बाद